हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Agriparadise के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करेंगे उत्पादन अर्थ प्रकार तथा उपादान की। देखिए, आज अगर बात हो पाएगी तो अर्थ और प्रकार की बात कर लेंगे, उपादान की बात हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों को जानना होगा कि उत्पादन का अर्थ क्या होता है। आइए सबसे पहले देखते हैं उत्पादन का अर्थ क्या होता है। देखिए, उत्पादन का मतलब होता है किसी नई वस्तु का, ठीक है, किसी नई वस्तु के निर्माण को उत्पादन कहते हैं। आप सभी लोगों को यहाँ तक की बात बिल्कुल समझ में आ गई होगी, लेकिन हम जो आगे बात बताएंगे फिर आप लोग इसी बात से कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। किसी भी नई चीज़ का, नई वस्तु के निर्माण को क्या बोलते हैं? निर्माण को उत्पादन बोलते हैं। दो शब्द इसमें नए लग रहे होंगे, बिल्कुल पूरी डेफिनेशन इन्हीं दोनों शब्दों पर लिखी हुई है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग बात करें कि आप लोगों ने एक बात सुनी होगी, मनुष्य ना ही किसी चीज़ का विनाश कर सकता और ना ही किसी चीज़ का निर्माण कर सकता है। अब आप लोग कहेंगे ये निर्माण नहीं कर सकता तो इसका मतलब ये सब गलत हो गया है, ये पूरी डेफिनेशन गलत हो गई है। तो यहाँ पर अगर हम लोग लिखें मनुष्य, आप सभी लोगों के अगर पेपर में पूछा जाए कि उत्पादन का अर्थ क्या होता है तो पहली लाइन भी लिखेंगे, दूसरी लाइन भी लिखेंगे, इसका जो तर्क होगा वो भी बताएंगे, वो भी लिखेंगे, ठीक है, तीनों चीज़ें लिखेंगे उसमें, ठीक है। मनुष्य न किसी वस्तु का निर्माण कर सकता है और ना ही क्या कर सकता है, विनाश कर सकता है। आप सभी लोग इतनी बात समझ गए होंगे। मनुष्य ना ही किसी चीज़ का निर्माण करेगा, ना ही किसी चीज़ का विनाश करेगा। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, किसी नई वस्तु के निर्माण को उत्पादन कहते हैं, यानी कि जब निर्माण नहीं होगा तो उत्पादन भी नहीं होगा। जब उत्पादन कर ही नहीं सकते तो उत्पादन करेंगे कहाँ से? जब विनाश भी नहीं कर सकते, उत्पादन भी नहीं कर सकते, निर्माण भी नहीं कर सकते तो करेंगे क्या, कैसे? मतलब इस उत्पादन शब्द को हम लोग डिफाइन कैसे करेंगे? अभी देखिए करते हैं हम लोग, ये भी पूरा सब प्रूफ करके आप सभी लोगों के सामने जाएंगे, ठीक है। यदि हम लोग देखें यहाँ पर, अगर हम लोग देखें, मनुष्य केवल अपनी उपयोगिता को बदल सकता। अपनी का यहाँ पर मतलब है जो भी वस्तु होगी हम वस्तु के लिए अपनी लगा रहे हैं। जैसे कि बात करें, एक लकड़ी लें, लकड़ी की उपयोगिता को बदल सकता है परंतु लकड़ी का निर्माण नहीं कर सकता है। इतनी बात आप सभी लोगों को बिल्कुल समझ में आ गई होगी कि मनुष्य किसी लकड़ी से सोफा बना सकता है, यहाँ पर हम लोग देखेंगे सोफा बना सकता है, लेकिन वो ये नहीं कर सकता है कि लकड़ी का जो लकड़ी है इसकी एक लकड़ी पास में रखी, दूसरी लकड़ी पास में रखी और बना दिया लकड़ी को, ये तो नहीं कर पाएगा ना। मतलब तीन लकड़ी, एक लकड़ी यहाँ पर मान लीजिए रख दी, ठीक है, और उसके पास में इसको देख देख कर यहाँ पर बना दे, पेंटिंग कर सकता है, बना नहीं पाएगा वो, ठीक है, क्योंकि मनुष्य किसी भी चीज़ को का उत्पादन नहीं कर सकता, यानी कि उत्पादन का मतलब है निर्माण नहीं कर सकता, ठीक है। जो उसके जो तुष्टि गुण को, ठीक है, तुष्टि गुण क्या होता है, एक निर्माण की जगह पर एक नया शब्द लिया गया है, ठीक है, उसमें वृद्धि या कमी कर सकता है। तुष्टि गुण का मतलब है कि उपयोगिता, आप समझ लीजिए उसकी उपयोगिता को, यहाँ पर हम दूसरा कलर अगर ले लें तो भी सही रहेगा, उसकी उपयोगिता को बढ़ा सकता है या कम कर सकता है। यानी कि हम लोग यहाँ पर लिखें, अर्थशास्त्र की भाषा बिल्कुल से बनती यहाँ से चली जाएगी। आप लोगों की डेफिनेशन यही हो गई कि तुष्टि गुण को, तुष्टि गुण, ठीक है, आप सभी लोग ये सब नोट कर लीजिएगा, ठीक है, तुष्टि गुण में वृद्धि, वृद्धि अथवा कमी कर सकता है। तो इतनी बात आप सभी लोगों को समझ में आई। तुष्टि गुण का बिल्कुल एक ही दूसरा शब्द लीजिए, यहाँ पर मान सकते हैं कि आवश्यकता, मतलब कि किसी वस्तु की आवश्यकता में वृद्धि कर सकता है या तो फिर वो कमी कर सकता है। जैसे कि किसी चीज़ की मान लीजिए यहाँ पर लकड़ी है, लकड़ी तो बहुत कुछ, बहुत हर जगह लकड़ी मिल जाती है आपको, जहाँ भी जाएंगे आपको लकड़ी के पेड़ मिल जाएंगे, ठीक है। क्या आपको कहीं पर भी सोफा मिल जाता है, बेड मिल जाता है, टेबल मिल जाती है, चेयर मिल जाती है? नहीं मिलती है ना, क्योंकि अगर वो टेबल और वो बेड और क्या नाम ये सब मिल जाएगा, कुर्सी वगैरह आप सभी लोगों को सब कुछ वहीं पर मिल जाएगा, तो फिर क्या होगा, उसकी तुष्ट गुण में कमी आ जाएगी, ठीक है। तो फिर क्या होगा कि वहाँ पर उत्पादन से हम रिलेटेड नहीं कर रहे हैं, हम केवल अभी समझा रहे हैं कि तुष्ट गुण क्या होता है। उसके जब तुष्ट लकड़ी से जब हम लोग कुर्सी बना देते हैं, जब हम लोग लकड़ी से कुर्सी बना देते हैं तो क्या हो जाता है, उसकी तुष्ट गुण में वृद्धि हो जाती है। और जब ये लकड़ी रहती है तो क्या होता है, जैसे कि कुर्सी है, कुर्सी है जब खराब हो गई, कुर्सी जब खराब हो गई तो उसके तुष्ट गुण में क्या हो गया, कमी आ गई। तो तुष्ट गुण का आप लोग सभी लोग मतलब समझ गए होंगे। इसीलिए कहा जाता है तुष्ट गुण की वृद्धि को ही उत्पादन कहा जाता है। अब आप देखेंगे यहाँ पर एक शब्द आया है वृद्धि, हम लोग पहले यहाँ पर लिख लेंगे तुष्ट गुण की वृद्धि को ही उत्पादन कहा जाता है। अब आप लोग एक चीज यहाँ पर देखेंगे, जब ये चीज लिखी हुई है तुष्ट गुण की वृद्धि को ही उत्पादन कहा जाता है, तो फिर जब वृद्धि केवल यहाँ पर वृद्धि ली गई है, एक चीज यहाँ पर देखेंगे, जब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वृद्धि ली गई है तो हम लोग नीचे एक बार यहाँ पर लिख लेते हैं, जब निर्माण होगा किसी वस्तु का तो उसमें वृद्धि होनी चाहिए। जैसे कि मान लेंगे हम लोग एक सेकंड के लिए मान लेते हैं, एक पेड़ से, एक पेड़ है, ठीक है, एक पेड़ है और यहाँ पर है पांच पेड़, ठीक, ये पाँच साल के बाद में पांच पेड़ आए हैं, ठीक है, इसके अंतर, और ये अभी का, ठीक, यहाँ पर हम लोग अभी लिख लें, हम समझाने की समझाने के लिए बस ये सब लिख रहे हैं, ऐसा ना कीजिएगा कि एग्जाम में लिख के आएगा, जब आपको समझ में आ जाएगा ना आप खुद ब खुद लैंग्वेज बनाकर लिख के आएंगे। ये मान लीजिए इससे सौ के जी लकड़ी प्राप्त हुई, क्या हुआ, लकड़ी इससे कितनी प्राप्त हुई, सौ के जी प्राप्त हुई। इससे क्या हुआ, इससे भी सौ के जी लकड़ी की प्राप्ति हुई।
देखिए निर्माण तो हो गया यहाँ पर, यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर कुछ तो मिला, लकड़ी कुछ तो मिली, सौ केजी मिली, लेकिन मिली तो यहाँ पर क्या हुआ, उसी जगह पर पाँच साल पहले सौ केजी लकड़ी मिली हुई थी, यहाँ पर पाँच साल के बाद में सौ केजी लकड़ी मिली हुई है, तो यहाँ पर उत्पादन नहीं हुआ। यहाँ पर सीधे सीधे लिखा हुआ, वो एग्रीकल्चर वाली भाषा से आप थोड़ा अलग आ जाइए, अर्थशास्त्र में आ जाइए, ठीक है, अर्थशास्त्र में थोड़ा आएंगे तो इस प्रकार की भाषा सुनने को मिल जाएगी कि कोई चीज़ है आपके सामने पर आप उसको नहीं बोलेंगे, कोई नई चीज़ है तब भी आप उसको उत्पादन नहीं बोलेंगे जब तक कि उसमें वृद्धि नहीं होगी। तो इतनी बात आप सभी लोगों को समझ में आई। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर तुष्ट गुण में मतलब कि उत्पादन हुआ, ठीक, यहाँ पर क्या हुआ, उत्पादन नहीं हुआ, ठीक है। अगर हम लोग ऐसे ही देखते रहे तो ये बात आप सभी लोगों को इतनी समझ में आ गई होगी कि उत्पादन का अर्थ क्या होता है, तुष्ट गुण में वृद्धि होनी चाहिए, जो भी वस्तु का निर्माण हो रहा है उसमें वृद्धि होनी चाहिए, ठीक है। इतनी बात बिल्कुल आप सभी लोगों को समझ में आ गई होगी। अब हम लोग थोड़ा सा देख लेंगे परिभाषाओं के बारे में। हम लोग अगर परिभाषाओं को देखें, एक पेंशन अर्थशास्त्री हुए हैं, मैं कई बार बोल जाता हूँ वैज्ञानिक, तो आप सभी लोग उस पर ध्यान मत दीजिएगा। अर्थशास्त्री यहाँ पर जब मैं इकोनॉमिक्स में बात करूँगा तो अर्थशास्त्रियों की ही बात करूँगा। अगर हम लोग देखें और पेंशन की बात देखें, ठीक है, उत्पादन से अभिप्राय मानव आवश्यकताओं को संतुष्ट करने योग्य शक्ति में वृद्धि करने से है। यहाँ पर देखिए उन्होंने कहा हुआ है, देखिए यहाँ पर उन्होंने कहा हुआ है मानव आवश्यकताओं को संतुष्ट करने से है। अगर उत्पादन होना चाहिए, उत्पादन हुआ, उत्पादन कैसे हुआ मैंने अभी बताया है कि उत्पादन कैसे होगा, जब किसी वस्तु का निर्माण होगा। निर्माण का मतलब उसके उसके तुष्ट गुण में वृद्धि होनी चाहिए, तब यहाँ पर हुआ उत्पादन। साथ में क्या होना चाहिए, संतुष्ट होना चाहिए जिस व्यक्ति के लिए। जैसे कि आपने सोफा बनवाया, आपने कहा कि सोफा एक बढ़िया सा बना दीजिए, लकड़ी का सोफा बना दीजिए, उसने लकड़ी का सोफा बना करके आपको दे दिया है, लेकिन जैसा आप मांग रहे थे उस प्रकार का उसने सोफा नहीं दिया है। जैसा आपने बताई थी, जैसी डिज़ाइन बताई थी, जिस प्रकार की सीट्स वगैरह जो भी बताया था, तो फिर उसमें क्या हुआ, आप संतुष्ट नहीं हैं। तो पेंशन ने क्या बोला है, करने की योग्यता, संतुष्ट करने की योग्यता उसमें होनी चाहिए सबसे पहली बात। शक्ति में वृद्धि करने की से है, ना कि किसी वस्तु के निर्माण से है। इन्होंने बताया है कि उसको संतुष्ट होने की आवश्यकता ज़्यादा जरूरी है, तभी उसका निर्माण माना जाएगा, ठीक है। अगर हम लोग दूसरे जो अर्थशास्त्री हुए हैं फ्रेजर के विचार के अनुसार हम लोग देखें, अर्थशास्त्री हुए हैं, यदि उपभोग का अर्थ, उपभोग का मतलब है यहाँ पर जो व्यक्ति, एक तो उत्पादन होगा, फिर उत्पादन के बाद में आप लोग क्या करेंगे उसको, जैसे कि किसान ने क्या किया, फसल को पैदा किया, पैदा करने के बाद में आपने खरीदा और आपने खाया, तो उसको आपने क्या किया, आप कौन हुए, उसके उपभोक्ता हुए, ठीक है, आपने उसका उपभोग किया, ठीक है। उपभोग का अर्थ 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 वस्तु में निहित तुष्ट गुण को समाप्त कर देने से है। अब देखिए यहाँ पर मतलब जो भी उसमें निर्माण हुआ था, जब हम लोग उपभोग करेंगे तो वो उसका जो तुष्ट गुण है वो समाप्त हो जाए। तो उत्पादन का अर्थ उसमें तुष्ट गुण का सृजन कर देने से है, मतलब कि जब तक उसके तुष्ट गुण मतलब कि निर्माण में, ठीक है, निर्माण में वृद्धि का सृजन कर देने से ही इसका जो इन्होंने दी है परिभाषा दी है उसको ही इन्होंने उत्पादन माना हुआ है। अगर हम लोग देखें थॉमस के शब्दों में देखें, वस्तु के मूल्य में वृद्धि ही उत्पादन है। जब वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि हो तो उसको इन्होंने उत्पादन माना हुआ है। आप तीन डेफिनेशन याद करके जाइएगा, इससे ज़्यादा की कोई आवश्यकता नहीं है। दो लिख के आ जाइएगा या चार लिख के याद करके जाइएगा, तीन लिख करके आ जाइएगा, ठीक है। इतनी अगर आप दो तीन डेफिनेशंस लिख देंगे कि इनके अनुसार और इनके अनुसार इनके अनुसार, तो आप लोगों को अच्छे नंबर मिल जाएंगे। और Economics को आप सभी लोग जानते होंगे कि पूरा थ्योरी का पेपर होता है, पचास नंबर का पेपर होता है, कोई भी प्रैक्टिकल में नंबर आपको नहीं मिलते हैं। तो इस प्रकार से अगर आप लोग इसमें थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे, बहुत अच्छे आप लोगों के नंबर आ सकते हैं। देखिए एक अर्थशास्त्री हुए, एली नाम के हुए, ठीक है, ई एल वाई यहाँ पर लिखा हुआ भी है, ठीक है। एली नाम के एक अर्थशास्त्री हुए, उन्होंने कहा है अर्थशास्त्र तुष्ट गुण सृजन ही उत्पादन है। अर्थशास्त्र में जो तुष्ट गुण है उसका सृजन करना ही उत्पादन है, ठीक। तो उन्होंने कुछ ऐसा बताया। एक सिल्वर मैन नाम के एक वैज्ञानिक हुए हैं, उन्होंने क्या बताया है, अगर हम लोग इसको थोड़ा सा मिटा दें, उत्पादन तुष्ट गुण का सृजन करता है, मतलब उत्पादन जो होगा वो तुष्ट गुण का सृजन करेगा। तो इस वाले वीडियो को हम लोग इतना ही रखते हैं, इसके आगे हम लोग बढ़ा इस सीरीज़ को लगातार आगे बढ़ाएंगे। यदि आप सभी लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करे बिना इस वीडियो को ना जाएं। धन्यवाद दोस्तों।